प्रश्न संख्या पंद्रह, दो संख्याओं का अंतर बारह हजार आठ सौ सत्तर है, यदि बड़ी संख्या बयालीस हजार तीन सौ पचहत्तर हो तो छोटी संख्या ज्ञात करें। तो प्रश्न पंद्रह, दो संख्याओं का अंतर दिया हुआ है और बड़ी संख्या दिया हुआ है, ठीक है। तो छोटी संख्या हमसे पूछ रहा है तो लिखेंगे छोटी संख्या बराबर दो संख्याओं का अंतर कितना है बारह हजार आठ सौ सत्तर और बड़ी संख्या कितना है बयालीस हजार तीन सौ पचहत्तर। तो बयालीस हजार तीन सौ पचहत्तर में से बारह हजार आठ सौ सत्तर को घटा देंगे, ठीक है। तो छोटी संख्या कैसे निकलेगा, बड़ी संख्या माइनस दो संख्याओं का अंतर, ठीक है। जब भी छोटी संख्या निकालना हो तो बड़ी संख्या में से दो संख्याओं का अंतर को घटा देंगे। तो बड़ी संख्या क्या दिया हुआ है बयालीस हजार तीन सौ पचहत्तर और दो संख्याओं का अंतर है बारह हजार आठ सौ सत्तर, ठीक है। तो इसको हम घटाएंगे, हम पाँच में से शून्य गया पाँच, सात में से सात गया शून्य, तेरह में से आठ गया पाँच, ये हो गया एक, तो ग्यारह में से दो गया नौ, ये हो गया तीन, तीन में से एक गया दो, तो इसका उत्तर कितना हो जाएगा उनतीस हजार पाँच सौ पाँच, यानी छोटी संख्या कितना होगा उनतीस हजार पाँच सौ पाँच। तो बड़ी संख्या दिया हुआ था, तो देखिए बड़ी संख्या में से अब हम छोटी संख्या को घटाएंगे तो इतना आ जाएगा बारह हजार आठ सौ सत्तर उसका अंतर। तो इसका उत्तर हो जाएगा उनतीस हजार पाँच सौ पाँच। प्रश्न संख्या सोलह, दो संख्याओं का अंतर दस हजार एक सौ एक है, यदि बड़ी संख्या अठहत्तर हजार छः सौ बावन है तो छोटी संख्या ज्ञात करें। तो प्रश्न सोलह में दो संख्याओं का अंतर दिया हुआ है, बड़ी संख्या दिया हुआ है, तो छोटी संख्या निकालना है। तो छोटी संख्या बराबर होगा बड़ी संख्या जो कि है अठहत्तर हजार छः सौ बावन, तो अठहत्तर हजार छः सौ बावन में से दस हजार एक सौ एक को घटा देंगे।
तो छोटी संख्या बराबर बड़ी संख्या माइनस दो संख्याओं का अंतर। ठीक है, तो बड़ी संख्या दिया हुआ है और दो संख्याओं का अंतर दिया हुआ है, तो घटा देंगे तब छोटी संख्या निकल जाएगा। तो दो में से एक गया एक, पाँच में से शून्य गया पाँच, छः में से एक गया पाँच, आठ में से शून्य गया आठ, सात में से एक गया छः। तो इसका उत्तर कितना होगा? अड़सठ हजार पाँच सौ इक्यावन। तो प्रश्न सोलह का उत्तर होगा अड़सठ हजार पाँच सौ इक्यावन। तो छोटी संख्या आ चुका है। प्रश्न संख्या सत्रह, एक शहर की जनसंख्या पाँच लाख सतासी हजार पाँच सौ तैतालीस तथा दूसरे शहर की जनसंख्या दो लाख उनतीस हजार छः सौ सत्ताईस है। दोनों शहरों की जनसंख्याओं में अंतर ज्ञात करें। तो प्रश्न सत्रह, तो लिखेंगे जन संख्याओं में अंतर बराबर, तो एक शहर की जन जनसंख्या कितना दिया हुआ है? पाँच लाख सतासी हजार पाँच सौ तैतालीस और दूसरे शहर की जनसंख्या दो लाख उनतीस हजार छः सौ सत्ताईस। तो दोनों शहर की जनसंख्याओं में अंतर पूछ रहा है, तो अंतर मतलब क्या होता है? घटाना। तो देखिए एक शहर की जनसंख्या कितना दिया हुआ है? पाँच लाख सतासी हजार पाँच सौ तैतालीस। तो पाँच लाख सतासी हजार पाँच सौ तैतालीस में से दो लाख उनतीस हजार छः सौ सत्ताईस को घटा देंगे। तो देखिए जि जो जिस शहर का जनसंख्या ज़्यादा है उसमें से हम जिस शहर शहर का जनसंख्या कम है उसको घटा देंगे। ठीक है, क्योंकि बड़ा से ही छोटा घटता है, बड़ा संख्या से ही छोटा संख्या घटता है। तो देखिए तीन में से सात, तीन में से सात यानी तेरह में से सात गया तो छः, ये हो गया तीन, तीन में से दो गया एक, ये पाँच, तो पाँच में से छः यानी पंद्रह में से छः गया नौ, ये हो गया छः, तो सोलह में से नौ गया सात, ये हो गया कितना सात, सात में से दो गया पाँच, ये पाँच, पाँच में से दो गया तीन, तो इसका उत्तर कितना हो जाएगा तीन लाख संतावन हजार नौ सौ सोलह। यानी दोनों शहरों में जनसंख्याओं का अंतर कितना होगा, कितना है तीन लाख संतावन हजार नौ सौ सोलह। प्रश्न संख्या अठारह, जमीन के एक प्लॉट को खरीदने के लिए पाँच लाख पचासी हजार नौ सौ इकहत्तर रुपया की आवश्यकता है, जबकि रुपेश के पास तीन लाख अड़सठ हजार नौ सौ पचहत्तर रुपया है। अब रुपेश को और कितने रुपये की व्यवस्था करनी होगी? तो प्रश्न अठारह, तो हम लिखेंगे यहाँ पे रुपेश को रुपेश को व्यवस्था रुपेश को व्यवस्था करनी होगी। तो जमीन के एक प्लॉट को खरीदने के लिए कितना रुपया चाहिए? पाँच लाख पचासी हजार नौ सौ इकहत्तर रुपया, ठीक है। तो पाँच लाख पचासी हज़ार नौ सौ इकहत्तर रुपया में से घटा देंगे जितना रुपये इसके पास है, तीन लाख अड़सठ हजार नौ सौ पचहत्तर रुपया। तो रुपेश को कितना और व्यवस्था करनी होगी? तो जितना दाम है उस ज़मीन के एक प्लॉट का, उसमें से रुपेश के पास जितना रुपया उसको घटा देंगे, तभी पता चलेगा कि कितना और रुपेश को चाहिए। तो पाँच लाख पचासी हज़ार नौ सौ इकहत्तर में से तीन लाख अड़सठ हज़ार नौ सौ पचहत्तर को घटाएंगे तो एक, यानी ग्यारह में से पाँच गया छः, ये हो गया छः, सोलह में से सात गया नौ, ये हो गया आठ, तो अठारह में से नौ गया नौ, ये हो गया चार, चौदह में से आठ गया छः, ये हो गया सात, सात में से छः गया एक, पाँच में से तीन गया दो। तो इसका उत्तर कितना होगा? दो लाख सोलह हज़ार नौ सौ छियानवे रुपया। यानी रुपेश को और कितना व्यवस्था करना होगा? तो दो लाख सोलह हज़ार नौ सौ छियानवे रुपया उस प्लॉट को खरीदने के लिए।
प्रश्न संख्या उन्नीस, एक फ्लैट की कीमत सात लाख बत्तीस हजार रुपया है। भूपेश के पास छः लाख चार हजार रुपया है। भूपेश को उस फ्लैट को खरीदने के लिए और कितने रुपये चाहिए? तो प्रश्न उन्नीस हम लिखेंगे यहाँ पे, भूपेश भूपेश को और चाहिए, भूपेश को और चाहिए। तो एक फ्लैट की कीमत कितना दिया हुआ है? सात लाख बत्तीस हजार रुपया, ठीक है। तो इसमें से हम घटा देंगे, भूपेश के पास कितना है? छः लाख चार हजार रुपया, ठीक है। तो तभी पता चलेगा कि भूपेश को और कितना चाहिए, घटाएंगे तब। यानी फ्लैट का कीमत कितना है? सात लाख बत्तीस हजार, भूपेश के पास है छः लाख चार हजार रुपया। तो और कितना चाहिए उसको, कितना कम रहा है फ्लैट लेने के लिए? तो देखिए शून्य में से शून्य गया, शून्य शून्य शून्य। अब देखिए दो में से चार गया, यानी बारह में से चार गया आठ, ये हो गया दो, दो में से शून्य गया दो, सात में से छः गया एक। तो कितना चाहिए भूपेश को और चाहिए? एक लाख अट्ठाईस हजार रुपया। प्रश्न संख्या बीस, एक दुकान खोलने के लिए आठ लाख पंचानवे हजार रुपया की ज़रूरत है, जबकि अहमद के पास छः लाख पचासी हजार सात सौ रुपया है। अब उसे और कितने रुपया की कितने रुपये की व्यवस्था करनी होगी? तो प्रश्न संख्या बीस, तो लिखेंगे यहाँ पे दुकान खोलने के लिए अहमद अहमद को व्यवस्था करनी होगी तो दुकान खोलने के लिए अहमद को व्यवस्था करनी होगी। तो कह रहा है एक दुकान खोलने के लिए कितना चाहिए? आठ लाख पंचानवे हजार रुपया। और अहमद के पास कितना है? छः लाख पचासी हजार सात सौ रुपया। ठीक है, तो इतना रुपया में दुकान खुलेगा, लेकिन इसके पास, अहमद के पास इतना ही रुपया है। तो घटाएंगे तब पता चलेगा कि कितना उसको और चाहिए। तो आठ लाख पंचानवे हज़ार से छः लाख पचासी हज़ार सात सौ को घटाएंगे। शून्य में से शून्य गया शून्य, शून्य में से शून्य गया शून्य, दस में से सात गया तीन, ये हो गया चार, तो चार यानी चौदह में से पाँच गया नौ, ये हो गया आठ, तो आठ में से आठ गया शून्य, आठ में से छः गया दो, तो इसका उत्तर कितना आएगा? दो लाख नौ हजार तीन सौ। यानी अहमद को चाहिए, अहमद को व्यवस्था करनी होगी दो लाख नौ हजार तीन सौ रुपया, तब दुकान खुलेगा। प्रश्न संख्या इक्कीस, एक डेयरी फार्म ने एक डेयरी फार्म ने जनवरी में चौवन हजार तीन सौ इक्कीस लीटर दूध तथा फरवरी में अड़सठ हजार चार सौ इक्यावन लीटर दूध का बिक्री किया। जनवरी की तुलना में फरवरी में कितना अधिक दूध का बिक्री हुआ? तो प्रश्न इक्कीस, तो लिखेंगे एक डेयरी फार्म एक डेयरी फार्म डेयरी फार्म का जनवरी की तुलना में जनवरी की तुलना में फरवरी में फरवरी में अधिक दूध अधिक दूध का बिक्री हुआ। तो एक डेयरी फार्म का जनवरी की तुलना में फरवरी में अधिक दूध का बिक्री हुआ। इसको कैसे निकालेंगे? देखिए, फरवरी में कितना बिका है, अड़सठ हजार चार सौ इक्यावन लीटर। तो इससे घटा देंगे हम, जनवरी में कितना बिका है, चौवन हजार तीन सौ इक्कीस लीटर। तो फरवरी में ज़्यादा दूध बिका है तो उससे घटा देंगे जनवरी में जितना दूध बिका है उसको, तभी निकलेगा कि फरवरी में जनवरी की तुलना में कितना अधिक दूध का बिक्री हुआ। तो अड़सठ हज़ार चार सौ इक्यावन से चौवन हज़ार तीन सौ इक्कीस को घटा देंगे। एक में से एक गया शून्य, पाँच में से दो गया तीन, चार में से तीन गया एक, आठ में से चार गया चार, छः में से पाँच गया एक। तो इसका उत्तर कितना आएगा? तो इसका उत्तर आएगा एक लाख, माफ कीजिए, चौदह हजार एक सौ तीस लीटर। चौदह हजार एक सौ तीस लीटर फरवरी में अधिक दूध का बिक्री हुआ है जनवरी की तुलना में। ठीक है। प्रश्न संख्या बाईस, एक जंगल में छः लाख चौवन हजार तीन सौ बीस वृक्ष हैं, इनमें से छः हजार पाँच सौ बयालीस वृक्ष काट लिए गए, अब जंगल में कितने वृक्ष बचे? तो प्रश्न बाईस, तो लिखेंगे जंगल में बचा बचे हुए वृक्ष, जंगल में बचे हुए वृक्ष। तो एक जंगल में कितना वृक्ष है? छः लाख चौवन हजार तीन सौ बीस। तो छः लाख चौवन हजार तीन सौ बीस में से कितना काट लिया गया? छः हजार पाँच सौ बयालीस। तो जंगल में बचे हुए वृक्ष कितना हो जाएगा? तो जितना वृक्ष है उसमें से घटा देंगे जितना काट लिया गया है।
तो दस में से दो गया आठ, ये हो गया एक, ग्यारह में से चार गया सात, ये हो गया दो, बारह में से पाँच गया सात, ये हो गया तीन, तेरह में से छः गया सात, ये हो गया चार, ये हो गया छः। तो इसका उत्तर कितना आएगा? छः लाख सैंतालीस हजार सात सौ अठहत्तर वृक्ष। तो जंगल में बचे हुए वृक्ष कितना है? छः लाख सैंतालीस हजार सात सौ अठहत्तर वृक्ष। प्रश्न संख्या तेईस, एक वर्ष के अंदर एक शहर की जनसंख्या चार लाख बत्तीस हजार छः सौ से बढ़कर चार लाख साठ हजार दो सौ हो गई। उस वर्ष शहर की जनसंख्या कितनी बढ़ गई? तो प्रश्न तेईस लिखेंगे, उस वर्ष शहर की जनसंख्या बढ़ी। तो एक वर्ष के अंदर एक शहर की जनसंख्या चार लाख बत्तीस हजार छः सौ से बढ़कर कितना हो गया? चार लाख साठ हजार दो सौ। तो चार लाख साठ हजार दो सौ में से घटा देंगे किसको? चार लाख बत्तीस हजार छः सौ को। तो उस वर्ष किस उस वर्ष शहर की जनसंख्या बढ़ी, कितना बढ़ी? देखिए चार लाख साठ हजार दो सौ हुआ अगले वर्ष में, एक वर्ष के अंदर, ठीक है। और पहले कितना था? चार लाख बत्तीस हजार छः सौ। तो घटा देंगे, शून्य में से शून्य गया शून्य, फिर शून्य। अब देखिए बारह में से छः गया छः, ये हो गया नौ, नौ में से दो गया सात, ये हो गया पाँच, पाँच में से तीन गया दो, चार में से चार गया शून्य, सत्ताईस हजार छः सौ। यानी उस वर्ष शहर की जनसंख्या कितना बढ़ी? सत्ताईस हजार छः सौ।